तब ये क्लास 10 का साइन्स का स्लेबस है मैं अभी साइन्स का इंपोर्टेंट क्वेश्चिन एंसर देने वाला हूं एंसर भी रहेगा लेकिन को मैं पहले पॉइंट आउट करूंगा क्यूंकि देखिए ये मैं 15 चेप्टर दे रहा हूं our environment important question important chapter है question भी यहां से कई important निकल के आएंगे लेकिन आपको syllabus देखकर पढ़ना पड़ेगा देखें कभी-कभी ऐसा भी हुआ है मैं सिप syllabus पर ही focus करने को नहीं कहूंगा क्योंकि by the way syllabus तो हमें रास्ता दिखाता ही है 15.2.1 इतना दूर तक चाहिए यहां पर onward मतलब आपको नहीं चाहिए 15.3 तो 15.2.1 के अंदर देखते हैं कौन कौन सा चाहिए 15.2.1 के अंदर बाइदेवे लास्ट यह हुआ किया था इस्पेशल जो एक्जाम हुआ उसकी पेपर को अगर आप एनिलाइस करते हैं पेपर को देखते हैं देखिए मैं पूरी यहां पे आपको पूरा जो भी मैं वीडियो बनाता हूं exam point of view को देखा जाए तो आपका जो भी वीडियो रहता है आपको help ही करता है इसलिए कहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें चलिए आवर इंभरिमेंट के अंदर अगर मैं दिखाता हूँ 15.2.1 बाइद वे लास्ट एयर का जो पेपर मैंने देखा था 21 स्पेसल एक्जाम का तो एक्जामिनर सिलेबस से भी बाहर कुछ कोश्टिन दे दिया था वो मुझे अस्टर ये लगा देख कर क्योंकि मैंने देखा कि पेपर जो सिलेबस में कहा गया था उस सिलेबस को छोड़ कर भी एक्जामिनर कई कोश्टिन ऐसे दे दिया था तो देखिए इस बार आई होब कि आप लोग को सिलेबस को ही फोकॉस किया जाए तो बेहतर होता है क्योंकि हमें यह स्लेबस सी गाइड लाइन देता है तो स्लेबस को देखकर ही हम पढ़ाई करेंगे आगे चलते हैं हम 15.2.1 के इंपोरेंट कोश्टिन पे यह चेप्टर है आवर इंभारिमेंट वाट हैपन वेन वी एड़ आवर वेस्ट तो दा इंभारिमेंट चलिए इतना आया नहीं था इसको हम गोड़ नहीं करेंगे यहां पर जो कोश्टिन बनता है वाई आर दसम सब्टेंस यह पूरा ही इंपोर्टन है बायो डिग्रेबल एंड सम नोन बायो डिग्रेबल तैस वेरी इंपोर्टन डारेकल एक्जामिनर कोश्टिन पूचा था अब ल अब देखी 15.2 की बात करूं एको सिस्टम से डायर कोश्टिन पूचाता एक्जामिनर एको सिस्टम होता क्या है वाट और इस कॉंपोनेंट्स यह भी पूचाता एक्जामिनर डायरेक इसी टोपी को कोश्टिन बना दिया था आब अगर पेपर उठाकर देखते हैं तो मेर अब बात है एको सिस्टम एंसर तो यह सब एंसर आपको जस्ट एक बार रीडिंग कर लेना है उसके बाद फूचेन यह इतना इंपोर्टेंट है कि डायरेक एक्जामिनर कोश्टिन फूचेन पर दिया हुआ था फूचेन होता क्या है और इसको प्रोसेस क्या है डिस्क्रा सब्सक्राइब तो इससे बाहर कोश्टिन आएगा भी नहीं कि स्लेबस ही कहता है 15.2.1 अब देखिए हम अगर अगर हम फूचेन के बाद फूचेन वेप के बाद अगर यहां पर आते हैं तो 15.3 आ जाता है 15.2.1 इतना दूर चाहिए यहां पर मैं देखता हूं तो 15.3 आ जाता है लेकिन यह दो कोश्टिन भी इंपोर्टेंट है क्योंकि यह रिलेवेंट वही वाला 15.2.1 इसके अंदर ही यह दो कोश्टिन आ जाते हैं आपको पांस से च्छे कोश्टिन बना उदर तीन दो पांच और एक मैं इनर कोश्टिन दिया एक्जामिनर साइंस में इनर इसको भी जड़ा देखते हैं यह वाला जो एक मार का है यह सब कर लिजिएगा बुक का है इसको यहां पर यह कोश्टिन आया था एक्जाम में स्वाइश बार भी कोश्टिन यही आने का चांसे बहुत जादा है 100% यह कोश्टिन बनेगा वाट इस ओजन एन हाव और दोसि इस एफेक्ट एको सिस्टम तैस वेरी इंपोर्टन और कोश्टिन इसके बाद इस पोश्टिन यह प्रोब्लम तो कम ही पुछता है देखिए ये कोशिन था से 3 नमबर कोशिन इंपोटेן इंपोटेंट है इसके दोनों फटाना ही आपको कि इसके बचिव एको सीस्टम पर 5 नमबर कोशिन इंपोटेंट है तो ये तीनों में एक्जाम के लिए सेलेक्शन कर रहा हूं में ओजोन लेयर के ऊपर कोस्टेन कई बर पुछा एक्जामिनर नो नुम्बर इंपोर्डेंट है इससे बाहर को से आने का चांस बहुत ही कम है चैप्टर 15 के अंदर बाइद वे हम पेपर की एनिलाइस कर लेते हैं कि पेपर किस टा होता है कॉंपोनेंस क्या होता है एको सिस्टम के वह यहां पर दिया है बायोटिक बायोटिक कॉंपोनेंस होता है बायोटिक कॉंपोनेंस के अंदर प्लांट्स अनिमल्स दोनों आ जाते हैं प्रोडूसर होता है कंजिमर होता है डी कॉंपोसर होता है यह सब होते हैं तो य एक बार आम यह वाला ने चाहिए ओजन लेयर को पर कोशिण आया था अल्टर वाइले डेखिये जो डिरेक्शन होता है तो यह सनलाइट प्रोटेक्टिंग करता है तो यह प्रोटेक्ट करता है सो वेरी इंपोर्टें ओजन लिया आपको पढ़ना है वह यहां पे नोट्स द इन्हेरत रहता है तो यहां पर फूडोटो वेब है यहां पर कोशन होता क्या है नंटेक्षक समय होता है दोन एंसर यहां पर मिल जाएंगे आपena को ऑज़न के उपर एक ही क्वेश्टन आया था यहां पर देखाया गया है बेरी सोट एंसर सो इंपोर्टेंट है कि आप यह पूरा ही पढ़ जाएं एक मार्क वाला पूरा चाहिए मुझे यह तो इसके बाद दो मार्क में करूं सोट एंसर टाइप कोश्टन के अंदर तो पहला इसके बाद यह कोश्टन आया हुआ था देखिए कई एक्जाम में कोश्टन मिला है कि 10% एंशी डायरेक्ट ट्रांसपर कर किया जाता देखिए जो भी ग्रीन प्लांट होते हैं वह 10% एंशी हमें प्रोबाइट करते हैं इसलिए ग्रीन प्लांट को डॉक्टर भी सला देत इसलिए जाता है खाने के लिए तीन मार के ऊपर जो कुश्टन है मैं जो इंपोर्टन कहता हूं इसी को पढ़ियेगा यहां पर कुश्टन से में नमर इपॉंटेट है वाट इस दे रोल आप डी कॉंपोज़न इन इको सिस्टम एनर्जिक ऊपर यह पिरामिड को पर कॉश इस पर के कोश्ट इस पर पे एक कोश्टन आया हुआ था लेकिन वह आवर इंभर्मेंट से था नहीं वह अलग चेप्टर से था कंजीमर किसे करते हैं प्रोड्यूसर क्या है तो पढ़ियेगा तब समझ में आ जाएगा नेचरल एको सिस्टम क्या है यह इंपोर्टेंट च इस पर देश्टेड वूड वूड एफेक्ट एफेक्ट दा इंभर्मेंट देखे इफेक्ट और अफेक्ट में अंतर होता है तो यह भी आपका वोकबिलेडी के अंदर आ जाता है ग्रामर के अंदर इंग्लिस में एक ही क्वोच्टिन को दो बर दिया गया है यह सब नहीं चाहिए कोश्टिन जितना दिया मैं नेचर इकोसिटम यह तो चाहिए जितना क्वोच्टिन दिया नफ एक्जाम के लिए इसे बाहर आपको पढ़ने की जूरूद भी नहीं है इसी के अंदर से डार्येक्ट आ जा इंपोर्टेंट मेट्रियल्स वीडियो ही देता हूं में एक्जाम की जो आपको एंसर सीट मिलेगा वो पेपर कैसा रहता है वो भी दिखाया हूं फिलप कैसे करना है बहुत सारे स्टुडेंट जानते नहीं है गलती कराते हैं तो उसके लिए भी वीडियो में बनाया हूं आ किस तरह करना है यह एक्जाम में आपको बिल्कुल इस तरह का एंसर सीट मिलेगा तो आपको कैसे लिखना है उसमें इसके बाद मार्जिन कितना दिया जाता है एंसर कहां से स्टार्ट किजिएगा तो यह सब वहां पे दिखाया गया है वीडियो में जो एक बर जरूर भाल देपना है गया है वहाद लिखना किजिए